सो बच्चों, आज हम न्यूमेरिकल्स करेंगे गॉसेस थ्योरम के ऊपर, Electric Flux के ऊपर, ठीक है। तो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि आपने ये निकालना है, इसमें दिख रहा है कि find the electric flux through given surface. अब ये सरफेस देखो, ये स्क्वायर शेप में दिया है ना, तो इसकी जो ईच साइड है वो ए है ना। सो आपसे पूछा जा रहा है कि जो सेंटर से कितनी हाइट पे ऊपर को एक पॉइंट चार्ज रखा है, ए बाई टू, मतलब ये साइड ए है तो इसका हाफ, यदि ये टेन सेंटीमीटर है तो मतलब फाइव सेंटीमीटर इसके सेंटर से ऊपर की तरफ एक चार्ज है क्यू, तो उस चार्ज की वजह से इस सरफेस से कितना फ्लक्स लिंक्ड होगा, कितना फ्लक्स पास होगा, कितना फ्लक्स एसोसिएट होगा, Electric Flux. ओके, सो ऐसे क्वेश्चंस में आपने सिर्फ गॉसेस थ्योरम का सिंपल सा प्रयोग करना है। वो ये है कि डॉट डी एस तुम्हें पता ही है कि क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, लेकिन ये ध्यान रखें कि जो चार्ज क्यू है ये, ये क्लोज सरफेस के द्वारा एनक्लोज्ड है। जैसे हमने स्फेरिकल सिमेट्रिक सरफेस के लिए किया था तो उसमें हमने आपको ये बताया था कि जी ये है आपका स्फीयर और फिर ये सेंटर पे है ये चार्ज, सेंटर ऑफ स्फीयर पे है, मतलब इसके चारों ओर जो सरफेस है वो एक सिमेट्रिक सरफेस है ना, सिमेट्रिक स्फेरिकल क्लोज्ड सरफेस है ये, तो उसके सेंटर पे है ये चार्ज, ठीक है। तो उसके सेंटर पे है तो फिर इस सेंटर के अबाउट सिमेट्री आपको पता है बन रही है। तो जैसे ये दो स्फीयर बन गए, यदि मैं इसको चार टुकड़ों में काट दूंगा तो ये छोटे छोटे चार टुकड़े हो गए, लेकिन वो एक जैसे ही है ना सारे। तो सिर्फ आपने ये पॉइंट, ये, ये चीज़ लगानी है कि मतलब इस, इस चार्ज को, जो पॉइंट चार्ज होगा दिया हुआ आपको, इसको आपने क्लोज्ड सरफेस से कवर करना है चारों तरफ से, ठीक है। मतलब इसके, इसको, इसको मतलब ऐसे स्ट्रक्चर इसके नज़दीक आपने लाना है और उस, उस स्ट्रक्चर को ला के इसको कवर करना है आपने, ठीक है। सो एक क्लोज्ड सरफेस जो है उससे उसको कवर करना है। तो कैसे करेंगे आप बताओ ज़रा। ये जैसे ये सेंटर से ऊपर को, हाँ आधी डिस्टेंस पे है, मतलब जो आपकी स्क्वायर की साइड है उसका हाफ है, यदि टेन सेंटीमीटर है तो ये फाइव सेंटीमीटर ऊपर को है। तो ये सिमेट्री का, सिमेट्री से करेंगे इस क्वेश्चन को। तो यदि हम सिमेट्री लगाएंगे ना तो आपका ये आ जाएगा। देखो यहाँ पे बड़े ध्यान से देखेंगे, हम इसको क्या करेंगे, ऐसे स्क्वायर फेस ले लेंगे हम छः। ऐसा समझ लो कि जो क्यूब के सिक्स फेसेज होते हैं उनमें से जो एक फेस है वो आपका ये है, और जो आपके रिमेनिंग फाइव फेसेज हैं वो आपके यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। सो यदि इसको कवर करने की कोशिश करेंगे तो हम ये बोलेंगे कि इस चार्ज की वजह से कितना फ्लक्स जो है वो इस सरफेस से एसोसिएट होगा, फिर हम निकाल देंगे। लेकिन पहले हमने इसको क्लोज सरफेस से कवर करना है। तो क्लोज सरफेस इस केस में क्या हो सकता है बोलो? क्यूब। और जो क्यूब के सिक्स फेसेज होते हैं उनमें से एक फेस है जो ये सामने दिख रहा है आपको। तो मैं इसको ऐसे कवर करने की कोशिश करूँगा, देखो ये देखना आप, यहाँ पे मैं एक ये ऐसा सरफेस लेके आऊँगा कि जो आपके ये वाला सरफेस देखिए, तो मैं इसको ऐसे कवर करूँगा, ये देखो, ठीक है। ये ये देखिए आप, अब आप इसको बड़े ध्यान से देखिए, क्या लग रहा है आपको कि अब ये जो चार्ज है जो हाइट ए बाई टू पे है, ए बाई टू लिखा है ये, ए अपॉन टू। सो ये देखो, ये, ये है वो फेस जहाँ ये कर्सर चल रहा है, जो ये दिख रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटर से ये कितनी हाइट पे है, यदि साइड ए है तो ए बाई टू पे है। तो अब देखो आप, ऐसे ही मैं सिक्स फाइव फेसेज और लेके आया, फाइव फेसेज ऐसे ऐसे मतलब पाँच स्क्वायर और लेके आया मैं, ठीक है। और इसको कवर कर दिया, देखो क्यूब बना दिया मतलब, ये देखो, ठीक है। ये तो ओरिजिनल फेस है, ये वाला तो ओरिजिनल है। मैं एक ये लाया, एक इसके सामने वाला दो, तीन, इसके तीन हो गए ना, ये सामने वाला है जो मेरी तरफ है चार, और ये और कौन सा, एक दो, ऊपर वाला तीन और मेरी तरफ चार और बैक वाला पाँच। तो ये पाँच सरफेस हम लेके आए, तो ये चार्ज जो है एक क्लोज्ड सरफेस के अंदर चला गया और ये इसके चारों ओर जो एक मतलब एक सिमेट्रिक, एक सिमेट्री सी बन गई, देखो ना, ठीक है। सो आपने सिमेट्री से इस क्वेश्चन को कर देना है। अब देखो ये बिल्कुल क्लोज्ड सरफेस के अंदर बंद हो गया, ऐसे समझ लो, क्लोज सरफेस से आपने इसको कवर कर दिया, ठीक है। तो अब लगा दो आप गॉसेस थ्योरम, वो क्या बोलती है कि क्लोज्ड सरफेस से कितना फ्लक्स निकलेगा, बोलो क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. ये चार्ज जो है अब Electric Flux जो पास होगा इस क्यूब के छः फेसेस से, वो होगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. यदि छः फेसेस से क्यू अपॉन एप्सिलॉन not हो रहा है तो मुझे बताओ कि हमें तो इस स्क्वायर से पूछा गया है कि गिवन सरफेस यहाँ क्या है आपका, स्क्वायर है, तो स्क्वायर से कितना फ्लक्स जाएगा फिर? ये जो फ्लक्स है अब ये कितने फेस से, क्लोज सरफेस है, क्लोज सरफेस यहाँ is bounded by six surfaces, तो सिक्स सरफेसेज या six faces of the cube से इतना फ्लक्स जो है वो पास होगा। तो बताओ फिर एक से कितना होगा? हमें तो एक से पूछा है ना, हमें तो इससे पूछा है एक से। गिवन सरफेस आपका ये सिंपली स्क्वायर है, तो एक से हो जाएगा Q upon six epsilon naught. समझे बात मेरी? मतलब फ्लक्स जो था वो क्यूब से, तो क्यूब एक क्लोज सरफेस है, वहाँ से तो गॉसियस थ्योरम के according Q upon epsilon naught होगा, लेकिन फ्लक्स थ्रू ईच फेस क्या होगा? ईच फेस होगा, क्योंकि छः फेसों से गुजरा इतना, तो एक फेस से कितना गुजरा, Q upon six epsilon naught. तो इस सरफेस से जो फ्लक्स गुजरेगा, ये जो नीचे दिख रहा है ये, ये, ये वाला ही तो है। तो हमारे एक से पूछा है, छः से यदि इतना गुजरा तो एक से गुजरेगा कितना, Q upon six epsilon naught, Q upon six है ये, तो ये आने वाला आंसर इसका, ठीक है। तो इस फेस से जो फ्लक्स गुजरेगा ड्यू टू this charge वो कितना गुजरेगा बोलो, Q upon six, six epsilon naught, मतलब flux linked with this surface that is one of the faces of the cube, वो इतना ही आएगा। समझे बात मेरी? और पू-, पूरे छः फेसेस से करना है तो वो क्लोज सरफेस बन गया, तो इसका मतलब वो तो गॉसियस खुद बोल रहे हैं कि क्यू अपॉन एप्सिलॉन not होगा पूरे क्यूब से। पूरे क्यूब में सिक्स फेसेज होते हैं, सिक्स फेसेस से इतना, तो बताओ एक से कितना, Q upon six epsilon naught. तो आपका ये था ये क्वेश्चन, ठीक है। सो आगे चलते हैं। So this is your next question, find the Electric Flux through whole cube, ठीक है, and also through each face of the cube, ठीक है। If charge Q is located at, location देखो इस चार्ज की रखा कहाँ है चार्ज, आप ये देखिए जरा, at the centre of one of the faces of the cube, ठीक है। तो अभी जो हमने एक क्वेश्चन किया उसमें तो सिंपल था कि जी आपने ये बोला गया से था, है ना, यदि ये साइड आपकी ए थी तो ए बाई टू डिस्टेंस पे था ऊपर की तरफ को, ये ए बाई टू डिस्टेंस पे यहाँ रखा था, तो फिर इसको कवर किया हमने तो क्यूब के सेंटर पे ले आए, तो होल क्यूब से जो फ्लक्स निकला क्लोज सरफेस से वो Q one epsilon naught. Cube में कितने फेसेज होते हैं, सिक्स, सिक्स से इतना तो एक से कितना, Q upon six epsilon naught. This was your answer. अब यहाँ लोकेशन देखो इस चार्ज की, ये जो क्यू यहाँ रखा था पिछले क्वेश्चन में, प्रीवियस क्वेश्चन में यहाँ था नहीं, तो यहाँ कहाँ है, check it, it is located at the centre of one face of the cube, ठीक है। तो ये कहाँ है आप, ये, ये देखो जरा ये कहाँ है, सो ये बनेगा देखो यहाँ पे ध्यान से, इसमें जो आपका चार्ज है वो है यहाँ पे, सो, यहाँ पे देखिए बड़े ध्यान से कि ये चार्ज कहाँ पे है लोकेटेड है। तो ये बोल रहे हैं कि at the centre of one face of the cube. तो ये है देखिए क्वेश्चन, यदि मैं आपके सामने एक क्यूब लेके आता हूँ तो ये है देखो ये क्वेश्चन, ये ये ठीक है, लीजिए। तो पढ़िए क्वेश्चन, कहाँ रखा है चार्ज, पॉइंट चार्ज कहाँ रखा है, at the centre of one face of the cube. So ये है इसके सिक्स फेसेस। सो यहाँ रखा है देखिए ये, आ, ये रखा है देखो यहाँ पे, ये फेस है, इस फेस के कहाँ रखा है, सेंटर पे। तो ये है आपका चार्ज, ये, ये है क्यूब। क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि ड्यू टू दिस क्यूब कितना फ्लक्स लिंक्ड होगा इस क्यूब से, इस सारे क्यूब से, होल क्यूब से, एंड थ्रू ईच फेस कितना फ्लक्स जो है वो पास होगा या लिंक्ड होगा। दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सारे क्यूब से पूछा जा रहा है, फ्लक्स थ्रू होल क्यूब पूछा जा रहा है, और आपसे पूछा जा रहा है कि flux linked with each face of cube, ये पूछा जा रहा है, ठीक है। सो यदि ऐसा पूछा जा रहा है तो फिर जल्दी से इसको सोचो कैसे करेंगे। मैंने अभी बताया कि आप इस पॉइंट चार्ज को क्लोज्ड सरफेस से कवर करने की कोशिश करोगे, क्लोज सरफेस को कवर करना है आपने, how will do that. तो ऐसा आपने सिमेट्रिक, एक सिमेट्री बनानी है इसके चारों ओर, और इसको बंद भी करना है, ठीक है। और देखो ना, एक तरफ से तो अभी ये खुला है, एक तरफ से तो अभी खुला है, देखो इधर, इधर से तो क्लोज्ड है, लेकिन इस तरफ से खुला है अभी। तो फिर इस तरफ मेरे को ऐसा एक सिमिलर, बिल्कुल ऐसा सिमिलर स्ट्रक्चर, ऐसा क्यूब, ऐसा और क्यूब मेरे को यहाँ लाना पड़ेगा इस तरफ, और बिल्कुल इसके साथ इसको ज्वाइन करना पड़ेगा, एंड you will find ये बिल्कुल सेंटर में चला जाएगा। फिर समझ रहे हैं ना बात मेरी, मतलब इसको क्लोज्ड सरफेस से ढकना है, ऐसे कब, ऐसे सोच लो, इसको क्लोज सरफेस से आपने कवर करना है, ठीक है। सो अब बड़े ध्यान से देखेंगे कि कैसे ये कवर होगा। हम्म, यदि ऐसा मैं और एक सिमिलर क्यूब यहाँ से लेके आता हूँ, देखिए ला रहा हूँ मैं, देखना आप। सो ये आ रहा है देखो यहाँ से, ये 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 ये, ठीक है जी, बिल्कुल सिमिलर, ये देखो आ गया। अब मैं इसको यहाँ से उठाऊंगा और बिल्कुल इसको कवर करने की कोशिश करता हूँ, ये देखिए, ये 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 देखिए, तो ये बिल्कुल इससे कवर हो गया लगभग, ये देखिए, ठीक है जी, हो गया। देखो अब ये टैश, अब ये चार्ज जो है बड़े ध्यान से देखेंगे कि अब ये बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि इसको कवर मिल गया चारों तरफ से, मतलब एक सिमेट्री मैंने इसके सराउंडिंग में बना दी है, बात समझ रहे हैं। तो यदि इसके सराउंडिंग में सिमेट्री बना दी है तो मुझे ये बताइए कि अब जो आपको ये दिख रहा है, अब जो आपको ये दिख रहा है, अब ये मतलब ऐसे समझ लो कि ये क्लोज्ड सरफेस से ये कवर हो गया, ठीक है। तो कैसे करते हैं कवर? बिल्कुल सिमिलर स्ट्रक्चर आपने इसकी तरफ लाना है और उसका ज्वाइन कर देना है और देखना है कि क्या ये बिल्कुल सेंटर में आ गया, एक सिमेट्री बन गई इसके चारों ओर, बिल्कुल सिमेट्री बन गई। तो इसका मतलब अब जो आपका ओरिजिनल क्यूब था वो तो ये है, रियल क्यूब तो ये है, ये तो इमेजिनरी क्यूब है। तो रियल क्यूब से कितना फ्लक्स निकलेगा अब ये बताना। हाँ, तो अब देखो, आप ध्यान से देखेंगे तो ये क्लोज्ड, मतलब क्लोज्ड सरफेस बन गया ये, ठीक है। तो यहाँ से जो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स निकलेंगी चारों तरफ, जो नॉर्मल डायरेक्शन में निकलेंगी, वो आपको पता ही है कि क्लोज सरफेस से कितना फ्लक्स निकलता है, बोलो क्यू अपॉन कितना निकलता है गॉस थ्योरम के according, Q upon epsilon naught, ठीक है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not निकलता है। So Q upon epsilon naught है तो बताइए इन दो क्यूब से कितना निकला। सो इन दो क्यूब से आ जाएगा कितना, हम्म बोलिए। हाँ, क्लोज सरफेस, तो ये जो फ्लक्स निकलेगा वो एक क्यूब से नहीं निकलेगा, बोलो कितना से निकलेगा, ये दो क्यूबों से निकलेगा, दो क्यूब, because इस चार्ज को अब एक क्यूब ने थोड़ी कवर किया है, दो क्यूब्स ने कवर कर लिया। तो दो क्यूब से जो क्लोज सरफेस कितने क्यूब्स बन गए, मतलब दो क्यूब्स बन गए। तो क्लोज सरफेस जो फ्लक्स निकलता है that is Q upon epsilon naught, तो ये एक क्यूब से नहीं निकला, दो से निकला। तो मुझे ये बताओ फिर एक क्यूब के हिस्से में कितना आया, दो से इतना निकला क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो एक हिस्से में इसका आधा आएगा। तो रियल क्यूब के हिस्से में क्यू अपॉन एप्सिलॉन not आएगा, मतलब टू एप्सिलॉन not. Total तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन not ही है, लेकिन इसके हिस्से में कितना आया, Q upon two epsilon naught. तो इस चीज़ के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करिए अब, ठीक है। सो इस क्यूब के हिस्से में फ्लक्स यदि Q upon two epsilon naught आया तो बताइए फिर इसी को देखो अब आप, क्योंकि मुझे फ्लक्स जो है इस रियल क्यूब से देखना पड़ेगा, because यही पूछा है कि क्यूब है तो मेरा तो रियल क्यूब यही है ना, तो मैं इसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करूँगा। मतलब इसके हिस्से में इतना फ्लक्स आया Q point two epsilon naught, ठीक है। तो अब आपने ये देखना है कि वो फ्लक्स कितने फेसेस से क्रॉस हो रहा है। इस क्यूब में कितने फेसेस हैं? छः, लेकिन क्या वो छः से क्रॉस हो रहा है, ये देखना है अब आपने। अब यहाँ पर समझने वाली बात ये है कि जिस सरफेस पे ये पॉइंट चार्ज होगा उस सरफेस की, तो यहाँ से जो इलेक्ट्रिक लाइन निकलेंगी वो सरफेस के क्या निकलेंगे, वो सरफेस के बिल्कुल पैरेलल होंगी, सरफेस में ही होंगी वो सारी लाइन्स, इस सरफेस में ही होंगी सारी लाइन जो इलेक्ट्रिक लाइन निकलेंगी। बात समझ रहे हैं? तो एरिया वेक्टर बाहर को चला गया और इलेक्ट्रिक एरिया वेक्टर वाले इसके परपेंडिकुलर आ गया, और इलेक्ट्रिक फील्ड इस प्लेन सरफेस में ही है, है ना। तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर में एंगल क्या बन गया, 90 डिग्री परपेंडिकुलर आ गया। इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर हो गई उस फेस के लिए जिस फेस पे क्यू प्रेजेंट है, जिस फेस पे क्यू प्रेजेंट है, क्योंकि एक फेस पे लिखा है ना यार, one of the faces of the cube, समझ रहे बात मेरी। सो, अब आप बड़े ध्यान से देखो कि जब भी ई डी एस में एंगल 90 होगा तो फ्लक्स क्या होता है फिर, E D S cos theta, cos 90। जब जब एंगल ई डी एस 90 होगा तो फ्लक्स क्रॉस नहीं होगा, मतलब फाई क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो वही सिंपल आएगा कि जिस फेस पे पॉइंट चार्ज होगा उस फेस से फ्लक्स पास नहीं होगा, कोई फ्लक्स एसोसिएट नहीं होगा उस फेस से, ये रखें ध्यान। तो अब जो फ्लक्स निकलेगा वो इस क्यूब के कितने फेसेस रह गए जिनसे फ्लक्स निकलेगा, एक से तो पास नहीं होगा, तो कितने रह गए आप बताओ, पाँच। बोलने का मतलब ये जो पाँच फेसेस से फ्लक्स निकलेगा जो इस क्यूब के हिस्से में आया है वो कितने फेसेस से क्रॉस होगा, फाइव फेसेस। हो गया क्वेश्चन। अब देखो फाइव फेसेस इतना निकलेगा, ठीक है। जिस फेस पे टेस्ट चार्ज, जिस फेस पे ये पॉइंट चार्ज बैठा है उस फेस से फ्लक्स लिंक जीरो हो जाएगा, बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और एरिया वेक्टर में एंगल उस फेस के लिए 90 डिग्री बनेगा। तो जब जब एंगल 90 होता है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और एरिया वेक्टर, तो फ्लक्स लिंक्ड कितना होता है उस सरफेस से जीरो, ये ध्यान रखें। तो इसका मतलब ये जो फ्लक्स इसके हिस्से में आया है ये वाला Q point two epsilon naught, ये फाइव फेसेस से गुजरेगा, तो फाइव फेसेस से ये क्रॉस होने वाला है, इस क्यू के पांच फेसेस से ये क्रॉस होने वाला है। कितना फ्लक्स है जो क्रॉस होने वाला है बोलो, Q upon two epsilon naught, ठीक है, ठीक है। तो this is the flux linked with cube, ये तो मैंने बता दिया, पहले क्वेश्चन का आंसर तो हो गया। क्यूब से कितना लिंक्ड होगा वो तो ये सिंपल है, लेकिन ईच फेस से कितना होगा, पाँच छः, ईच फेस से कितना होगा, फाइव फेसेस से गुजरा है मतलब ये, तो ईच फेस से कितना होगा बोलो, हम्म, पाँच फेसों से इतना, तो एक से कितना, ईच का मतलब एक से कितना, ये पाँच बट्टे में चला जाएगा, तो क्यू अपॉन फाइव से नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा ये। So it is Q upon ten epsilon naught answer है इसका। फ्लक्स जो एसोसिएट होगा with each face of the cube, जो रियल क्यूब था आपका ये वाला, वो होगा Q upon ten epsilon naught. So इस क्वेश्चन का जो आंसर है बेसिकली पहले पार्ट का जो आंसर है क्यूब, क्यूब से कितना होगा वो तो ये है, ये आंसर बता दिया मैंने, समझा दिया आपको। और ईच फेस से कितना होगा वो मैंने बता दिया, ये वाला, ये क्यू अपॉन ये टेन एप्सिलॉन नॉट। तो पहले का आंसर आ गया Q upon two epsilon naught और दूसरे का आ गया क्यू अपॉन पाँच फेसों से गुजरेगा तो एक हिस्से में कितना आएगा, फाइव टू ज़ा टेन, टेन एप्सिलॉन नॉट। ये है इस दूसरे का आंसर, ये थ्रू ईच फेस। सो ये था। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। सो जो नेक्स्ट क्वेश्चन, सो बच्चों ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो क्यूब के ऊपर बन सकता है। सो ये है देखिए क्वेश्चन। सो इसको पढ़ते हैं। Find Electric Flux through the cube, whole cube मतलब, and, uh, through each face of the cube, बिल्कुल पिछले की तरह ही है, लेकिन फ़र्क यह है कि चार्ज की लोकेशन आपने देखनी है, अभी चार्ज कहाँ लोकेटेड है। Where this charge is located now. This charge Q is located at the mid point of the side of the cube. मतलब क्यूब की साइड है उसका मिड पॉइंट, साइड का मतलब एज जो होता है क्यूब का, ठीक है। सो यदि मैं इसको देखूँ बड़े ध्यान से तो बोलने का मतलब ये हो गया कि चार्ज है कहाँ पे। सो मैं एक फिगर लेके आता हूँ आपके लिए यहाँ पे इसको दिखाने के लिए। सो ये है आपका, देखो ये फिगर। सो ये है आपका फिगर भाई, चलिए यहाँ से चलते हैं। सो ये है देखिए, ये ले लेते हैं। तो इसके थ्रू मैं आपको उसको समझाता हूँ, ठीक है। ये अब आप बड़े ध्यान से देखिए, इसमें पूछा क्या है, कहाँ है चार्ज की लोकेशन, कहाँ है, मिड पॉइंट है of the side of cube, mid point है साइड ऑफ क्यूब।
ठीक है। So mid point of side of cube, तो कहाँ जैसे होगा ये बताइए। ये होगा जैसे एक क्यूब उठाओ, ये वाला इस क्यूब में देखें ध्यान से, तो ये, ये है भी इसका एज, ठीक है, ये इसका एज है, तो यहाँ जैसे लोकेशन है इस चार्ज का, यहाँ जैसे ये, समझे आप मेरी बात, तो यहाँ है लोकेटेड ये। तो फिर आप देखो यहाँ पे, या सो यहाँ पे लोकेटेड है ये चार्ज, ठीक है। सो अब आपने सोचना है कि इसको मैं कैसे कवर करूँ, कवर कैसे करें इसको। जैसे मान लेते हैं, जैसे आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं, एक क्यूब है मेरे पास, ये, ये, ठीक है, ये लो यहाँ से, ये, ये है। तो इसकी लोकेशन पता कहाँ है जो अभी दिया जा रहा है आपको चार्ज, इसकी लोकेशन है वो ये है, ही सेइंग कि mid point of the side of the cube, मतलब एज क्यूब का ये होता है, ये एज होता है जो अभी बताया मैंने आपको, ये, ये एज ही हैं सारे, ये साइड्स हैं ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे है, यहाँ पे देखो ये यहाँ पे है, इस एज के मिड पॉइंट पे ये है इसकी लोकेशन। तो यदि मेरे पास ये क्यूब है तो ये देखो यहाँ जैसे है ये, ये बोलना चाह रहा हूँ मैं। तो मुझे ये बताओ कि मैं इसको कैसे कवर करूँ, किसको मतलब इसके, इसकी सिमेट्री कैसे बनाऊँ इसके सराउंडिंग में, इसके सराउंडिंग में सिमेट्री कैसे बनाऊँ मैं। हम्म, तो सिमेट्री बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे बिल्कुल ऐसा सिमिलर स्ट्रक्चर इसके पास लाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कितने लाऊं। जैसे ये तो रियल क्यूब हो गया, तो रियल तो ये है, एक ही है, ठीक है। तो इसके सराउंडिंग में मुझे इसी की तरह ऐसा सिमिलर स्ट्रक्चर लाना पड़ेगा, लेकिन तीन लाने पड़ेंगे नंबर में। ये आ गया एक, ये आ गया दो, या और ये आ गया तीन, ठीक है। ये हो गई इमेजिनरी क्यूब्स बिल्कुल इसकी शेप की, है ना। तो सिमेट्री से कर देंगे इस क्वेश्चन को और फिर इसको कवर कर देना आपने, ये चारों तरफ से कवर कर देना इसको। तो यदि मैं एक क्यूब ये है वो ये, ये आपका रियल, तो एक इस तरफ रख दिया, एक इस तरफ रख दिया, एक इस तरफ रख दिया। आप इनको चारों को आप ज्वाइन कर दो तो मुझे लग रहा है कि ये सेंटर पे आ जाएगा। तो जो फ्लक्स एक क्लोज्ड सरफेस बन गया इसकी सराउंडिंग में, और टोटल क्यूब्स हो गए यहाँ फोर, जिसमें तीन इमेजिनरी थे और एक आपका रियल क्यूब था। तो इसका मतलब अब जो फ्लक्स निकलेगा वो कितने क्यूब से निकलेगा, Q upon epsilon naught, four cube से। तो फिर इसके हिस्से में कितना आएगा, तो ए के हिस्से में आएगा Q upon four epsilon naught. तो इसके हिस्से का फ्लक्स ये होगा, ये ये रखें ध्यान।
समझ आई बात? सो, आप बड़े ध्यान से सुनेंगे मैंने आपको क्या बताया था। अब अगला आपने देखना, ठीक है, इसके हिस्से में इन तीनों को भूल जाओ आप, चार चारों से, चारों ने इसको मतलब क्लोज्ड सरफेस से मैंने इसको कवर कर दिया, तो मेरे को तीन क्यूब्स की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। और फिर चार्ज जो है वो बिल्कुल सेंटर पे आ गया इस स्ट्रक्चर के, और फिर जो मतलब क्लोज्ड सरफेस इसके चारों ओर बन गया सिमेट्रिक, तो उस क्लोज सरफेस से फ्लक्स निकलेगा Q upon epsilon naught according to Gauss's theorem, लेकिन वो निकलेगा इन चार क्यूब से। तो मेरे को तो एक क्यूब से चाहिए ना, मेरे पास तो एक ही क्यूब है, तो एक से निकलेगा इतना। तो यहाँ तक हम पहुँच गए कि ठीक है, इसके हिस्से में जो फ्लक्स आएगा वो आएगा Q upon four epsilon naught, ये आने वाला है इसके हिस्से में। आगे बढ़ते हैं। आगे ये है कि अब क्वेश्चन है कि ठीक है, पहले का आंसर हो गया ये, electric flux through the cube हो जाएगा Q upon four epsilon naught. अब मुझे ये बताओ कि ईच फेस के हिस्से में कितना आएगा, हर फेस के हिस्से में कितना आएगा, दूसरे का जवाब क्या है ये बताना है। अब बड़े ध्यान से देखेंगे कि ये जो जहाँ चार्ज बैठा हुआ है, जहाँ ये पॉइंट चार्ज बैठा हुआ है, ये कितने सरफेसेस के लिए कॉमन है, मतलब कितने फेसेस का ये हिस्सा है, कितने फेसेस में ये कॉमन है। एक तो इसमें कॉमन है ये, और एक इसमें कॉमन है, तो कितने में कॉमन हुआ ये टू। तो दो सरफेसेस में जो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होगी वो सरफेस में ही होगी, एरिया वेक्टर बाहर को जाएगा, तो एरिया वेक्टर ये आ जाएगा बाहर को, इलेक्ट्रिक फील्ड इस सरफेस में ही होगी, इस फेस के बीच ही होगी, इस फेस के पैरेलल होगी, ऐसे बोल दो। इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें है और एरिया वेक्टर इसके परपेंडिकुलर है, तो ई डी एस में एंगल क्या बताया था मैंने, हम्म, ई डी एस में एंगल हो जाएगा 90 डिग्री। तो 90 डिग्री होने के बाद क्या होने वाला है, देखो E perpendicular to D S, so flux cross कितना हो जाएगा जीरो। जब जब एंगल ई डी एस में 90 होता है तो no flux will pass through that face और that surface. सो कितने सरफेसेस से फ्लक्स नहीं गुजरेगा, दो से, because ये पॉइंट चार्ज दो सरफेसेस के लिए कॉमन बन गया ना, तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी उन सरफेसेस के अलोंग ही होगी, उन सरफेसेस के पैरेलल होगी, उस उन सरफेसेस में ही होगी। तो एरिया वेक्टर बाहर की तरफ आएगा, तो ई और डी एस में एंगल इसके लिए भी और इसके लिए भी 90 डिग्री बन जाएगा। तो अब कितने, दो से फ्लक्स नहीं गुजरेगा, दो से फ्लक्स क्रॉस नहीं होगा, तो कितने रह गए आप इसके, तीन, तीन फेसेस से गुजरेगा, तो तीन से गुजरेगा इतना जितना इसके हिस्से में आया। इसके हिस्से में मैंने बताया था कितना आया था ये, है ना। तो फ्लक्स थ्रू तीन से गुजरेगा इतना, तो ईच फेस से कितना हो जाएगा, एक ही हिस्से में कितना आएगा मतलब हम्म, क्यू है तीन नीचे चला जाएगा, थ्री नीचे चला जाएगा, एक हिस्से में आ जाएगा थ्री इंटू ए, ये हो जाएगा। सो आंसर will be ये हो जाएगा Q upon fourteen, Q upon twelve epsilon naught. तो इसका पहले का आंसर बोलो, पहले का आंसर है पहले का आंसर है आपका ये, ये पहले का है क्यू अपॉन ए क्यूब के हिस्से में कितना आया, फोर एप्सिलॉन not, और ईच फेस के हिस्से में कितना आया, दो सरफेसेस तो नहीं गुजरेगा, है ना, कितने से गुजरेगा फिर, ये गलत हो गया यहाँ, दो छः होते हैं ना टोटल, तो चार से गुजरेगा, चार से, तो ये चार आ गया, ठीक है, चार और चार ये चार फोर फोर जा कितना आ गया सिक्सटीन, गड़बड़ हो गया यहाँ सिक्सटीन, तो सिक्सटीन एप्सिलॉन not ये Q upon sixteen epsilon naught होगा सेकंड पार्ट का आंसर थ्रू ईच फेस। बात समझ आई? ठीक है, मतलब आपने उसको कवर करना है, यदि यहाँ बैठा है ना, मिड पॉइंट पे बैठा है एज के, तो आपने ऐसा सिमिलर स्ट्रक्चर्स के सराउंडिंग में लाना है और इसको कवर करना है और फिर देखना है कि कितने क्यूब्स हो गए टोटल। वैसे सिमिलर चार हो गए तो क्लोज सरफेस बन गया ये, इसके सराउंडिंग में सिमेट्रिक सरफेस बन गया, तो फिर उस क्लोज सरफेस से कितना फ्लक्स निकलेगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, चारों से निकलेगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो ए के हिस्से में कितना आया, Q upon four epsilon naught. फिर आगे आपने चेक करना कि इसको पकड़ लो आप अकेले को, इसको पॉइंट चार्ज कहाँ बैठा है, तो किन-, कितने, कितने फेसेस के कॉमन है वो, दो के, दो से Electric Flux नहीं गुजरेगा, तो कितने रह गए बाकी, चार से गुजरेगा। तो ये जो इसके हिस्से में आया है बेसिकली ये फोर फेसेस से ही गुजरेगा, तो फोर फेसेस से गुजरा इतना Q upon four epsilon naught. तो बताओ एक फेस से कितना गुजरा, तो ये फोर नीचे आ जाएगा, तो फोर फोर जा कितना होता है सिक्सटीन, तो हर फेस के हिस्से में आ जाएगा Q upon sixteen epsilon naught, Q upon sixteen epsilon naught ये होने वाला है Q upon sixteen epsilon naught, ठीक है। तो ये था ये क्वेश्चन। तो जब इसको आप कवर करेंगे ना तो वो ऐसे दिखेगा, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कैसे दिखेगा ये। सो ये ऐसे दिखने वाला है, ये, ये ऐसे दिखने वाला है, देखो ऐसे हम कवर करेंगे ना इसको तो ये देखो जैसे हमने चारों को जोड़ दिया ना, ऐसे थे ना ये, ऐसे थे ना ये, है ना, कहाँ बैठा था बताओ, यहाँ था, यहाँ एज के सेंटर पे, ठीक है। सो यदि मैं यहाँ से जब इसको इन चारों को ज्वाइन कर दूंगा ना तो फिर ऐसे आ जाएगा, देखो ये, ये ऐसे आने वाला है, फिर ये, ये वाला होने वाला है, ऐसे ऐसे होने वाला है, देखो ये अब वो छुप गया बीच में, हाँ, यहाँ जैसे अंदर ये वाला, समझे बात मेरी, ठीक है। तो ये आने इसका मतलब रियल क्यूब तो आपका ये था, ये रियल क्यूब तो ये था, ये वाला, ये वाला, ठीक है।
सो क्या हुआ इसमें, जैसे एक, एक बार फिर बता देता हूँ। हाँ, तो ये कितने क्यूब्स की ज़रूरत पड़ी इसमें, तीन की पड़ी। एक तो खुद वो रियल क्यूब है, तो चार फेसेस, चार क्यूब से गुजरेगा, जो गॉजेस बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, Gauss, Q upon epsilon naught. तो एक क्यूब के हिस्से में कितना आया, Q upon four epsilon naught. तो इसके हिस्से में आया Q upon four epsilon naught. लेकिन इसके हिस्से में दो फेसेस पे तो Electric Flux गुजरेगा ही नहीं, तो कितनों से गुजरेगा, चार से, ठीक है। तो ये जो, ये जो गुजरा चार से गुजरा, तो एक हिस्से में कितना आया फिर, ये चार नीचे आ जाएगा। तो this is the answer, Q upon sixteen epsilon naught होगा ईच फेस से of this cube, phi through each face and phi through this cube हो जाएगा ये, ये और दूसरा ये। चलते हैं आगे। सो भैया दिस इज नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। देखिए अब लोकेशन चार्ज का फिर चेक करिए कहाँ ले आ, लेके आ गया मैं, उसको पढ़िए। Find Electric Flux through cube से निकालेंगे और ईच फेस ऑफ क्यूब से निकालेंगे। दो क्वेश्चन बना रहे हैं बार बार। If charge Q is located at one vertex of the cube, अब एक वर्टेक्स पे चला गया भाई। वर्टेक्स का मतलब है कि जैसे मैं यहाँ से उठाऊँ ये, तो वर्टेक्स का मतलब ये है, कहाँ है वर्टेक्स का मतलब, कहाँ है बोलो। वर्टेक्स का मतलब ये या तो यहाँ पे है, यहाँ पे है, या यहाँ पे है, या यहाँ पे वर्टेक्स पे है, मतलब यहाँ भी हो सकता है कहीं भी, समझ रहे बात मेरी। तो यहाँ है वर्टेक्स पे अब, ठीक है, तो यहाँ ले लेते हैं। तो बताइए फिर इसको कवर करने के लिए कितने क्यूब्स की आवश्यकता पड़ेगी। तो बिल्कुल चारों तरफ से, तो एज पे बिल्कुल ये एक कॉर्नर पे बैठ गया आके यहाँ पे एज, ठीक है, वर्टेक्स पे बैठ गया है एज के बिल्कुल कॉर्नर पे यहाँ पे। सो अब इसको कवर करने के लिए कितने क्यूब्स की आवश्यकता होगी ये देखना पड़ेगा। हम्म, सोचो, यस, हम्म, सो इसके लिए ये होगा, देखो ये होने वाला है ये, तो आपके लिए इसको ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, ये देखना बड़े ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे इसको, ठीक है। सो जो आपका चार्ज है बेसिकली वो है हम्म वर्टेक्स पे, वर्टेक्स ऑफ द क्यूब पे है। तो यहाँ देखो मैं दिखा रहा हूँ स्ट्रक्चर आपको, ये है आपका क्यूब, इसके वर्टेक्स पे है, यहाँ पे है चार्ज, यहाँ पे, सोचो इसको कैसे कवर करूँ मैं। तो पहले तो मैं इसको रख दूँगा, ठीक है, ग्राउंड पे रख दिया, तो इसको क्लोज्ड सरफेस से कवर करना है। तो यदि क्लोज्ड सरफेस इसको कवर करना है तो फिर एक क्यूब इसके इस तरफ रख दो, एक ये रख दिया पीछे और एक ये, इसका मतलब एक तो ये खुद था, तीन और लगा दिए इसके, एक इस तरफ, एक इस तरफ, एक इस तरफ। तो अब नीचे चार आ गए, लेकिन अभी भी ऊपर की तरफ से कवर नहीं है, तो चार आपने नीचे रखे, रियल क्यूब ये है, रखें ध्यान, तीन और लगाए नीचे मैंने ऐसे। तो इसको कवर करने के लिए, इसको क्लोज सरफेस से कवर करने के लिए चार क्यूब्स और चाहिए, जो उसके बिल्कुल ऊपर रख देने हैं आपने। सो टोटल क्यूब्स कितने हो गए यहाँ पे, आठ हो गए, मतलब एक रियल था और सात की और आवश्यकता पड़ी हमें ये। तो आप जो क्लोज हो गया ये कवर, अब क्लोज सरफेस सिमेट्री बन गई इसके चारों ओर, तो फिर कितना फ्लक्स निकलेगा अकॉर्डिंग टू क्लोज सरफेस से, क्यूब ऑन एप्सिलॉन not, मतलब कितने क्यूब से निकलेगा, आठ क्यूब से। तो एक क्यूब के हिस्से में कितना आएगा, इसके हिस्से में कितना आएगा, Q upon eight epsilon naught, यही होने वाला है। अब एक एक के हिस्से में कितना आया, तो इसका आंसर हो गया पहले का ही। तो अब ईच फेस से कितना आएगा, अब आप बड़े ध्यान से देखो कि ये जो चार्ज है ये, ठीक है, ये अब ये जो यहाँ पे रखा है, यहाँ पे रखा है या यहाँ पे रखा है, तो ये कितने फेसेस, कितने फेसेस के लिए कॉमन है। एक तो इसका हिस्सा है ये, एक इस वाले ऊपर वाले का हिस्सा है ये, और एक इसका हिस्सा भी है ये, तो कितने पे कॉमन हो गया ये, छः फेसेस होते हैं ना क्यूब में, तो तीन फेसेस के लिए कॉमन हो गया। और तीन फेसेस में मैंने बताया कि इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर में एंगल क्या होगा, 90 डिग्री। तो जब area vector electric angle 90 90 होगा तो फ्लक्स क्या होगा, ज़ीरो। तो तीन फेसेस से फ्लक्स नहीं गुजरना है, तो कितने रह गए बाकी, हाँ, इस क्यूब के तीन फेसेस से फ्लक्स नहीं गुजरना है, इसका मतलब हो गया कितने से गुजरना है फिर, तीन से। तो ये जो ये जो ये जो Q upon eight epsilon naught है ये गुजर रहा है, कितने फेसेस से गुजरेगा बोलो, इस क्यूब के कितने फेसेस से गुजरेगा ये, थ्री फेसेस से, ठीक है। तो इतना ये तीन फेसेस से मतलब इतना गुजरा ये, ठीक है। तो एक फेस से कितना गुजरा, फ्लक्स थ्रू ईच फेस या एक फेस, तीन नीचे चला जाएगा तो आ जाएगा क्यू तीन एट थ्री जा three into eight epsilon naught, तो आ जाएगा Q upon twenty four epsilon naught, Q upon twenty four epsilon naught, ठीक है। ये थ्री नीचे आ गया एट एप्सिलॉन not के, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, Q upon twenty four epsilon naught. तो ये दूसरे का आंसर है, through each face of cube. पहले का आंसर आ गया ये, ठीक है, पहले का ये आ गया क्यू अपॉन बोलो कितना, एट एप्सिलॉन not, और दूसरे का आ गया तीन फेसेस से नहीं गुजरेगा तो तीन से गुजरेगा, ये तो एक हिस्से में कितना आएगा, तीन से नीचे डिवाइड हो, तीन से नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर एप्सिलॉन not ये आ गया। दूसरे का आंसर ये मैंने समझा दिया। और जब इनको रख देंगे, चार नीचे हो गए, रियल क्यूब ही है, तीन नीचे पड़ी ज़रूरत और चार ऊपर रख दिए तो बिल्कुल बीच में चला गया है सेंटर में, सिमेट्रिक सरफेस मतलब सिमेट्री, सिमेट्री होगी इसके चारों ओर। क्लोज सरफेसेस, क्लोज सरफेस से मैंने इसको कवर कर दिया, ठीक है। तो कवर करने के बाद फिर मैंने देखा कि टोटल क्यूब्स कितने आ गए, चार ऊपर चार नीचे आठ, तो आठ क्यूब से फ्लक्स निकला Q one epsilon naught according to Gauss's theorem. तो एक क्यूब के हिस्से में कितना आया भाई, Q on eight epsilon naught. अब एक क्यूब के हिस्से में इतना आया तो एक क्यूब में वो कितने फेसेस से गुजर रहा है, एक क्यूब के कितने फेसेस से गुजरा है, जिस ये जो जहाँ ये बैठा था आपका चार्ज पॉइंट चार्ज, वो कितने फेसेस के कॉमन है, तीन, एक ये, एक ऊपर वाला और एक ये नहीं, तो तीन फेसेस से फ्लक्स नहीं गुजरेगा because वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड इन फेसेस के प्लेन में ही होगी और एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर जाएगा तो electric field area vector angle बन गया 90 डिग्री, तो फ्लक्स जीरो हो गया इन तीनों से। इसका मतलब एक क्यूब में से तो फ्लक्स निकला इसमें से, लेकिन इसके तीन फेसेस से एक फ्लक्स क्रॉस होगा ही नहीं, तो कितने से होगा, कितने बच के बाकी तीन, इसका मतलब ये जो फ्लक्स है ये तीन से क्रॉस होगा, तो एक के हिस्से में कितना आएगा अभी, तीन नीचे आ जाएगा Q point twenty four epsilon naught. तो ये था। चलिए this is the next question. चलिए ध्यान से देखिए। सो मिलता जुलता ही जो अभी किया, बिल्कुल सेम ही लग रहा है मेरे को तो, है ना, सेम सेम ही लग रहा है अभी। सो देखो जरा क्या पूछा जा रहा है, find the electric flux through the given surface. ये सरफेस है स्क्वायर शेप में, तो फिर यहाँ एज, ये जो है इसका क्या बोलते हैं इसको, जो इसका वर्टेक्स है स्क्वायर का, ये वर्टेक्स से कितनी हाइट पे ऊपर एक चार्ज है बोलो, क्यू, क्यू है, लेकिन वो कितनी हाइट पे, जितना स्क्वायर की साइड है, ठीक है, ऊपर है ये इतनी हाइट पे। तो फिर मुझे ये बताओ कि कितना फ्लक्स गुजरेगा due to this charge through this surface, ये है क्वेश्चन। फिर भी इसको कवर करना पड़ेगा, फिर इसको क्लोज्ड सरफेस से कवर करना पड़ेगा, इसके सराउंडिंग में सिमेट्री बनानी पड़ेगी। सिमेट्री कैसे बनेगी, देखो देखो ये नीचे है, इसकी तरह नीचे आप चार ऐसे रख दो एक जैसे, ऐसे ही चार रख देंगे तो ये भी एक स्क्वायर ही बन गया ना, ठीक है। ये चार वाला एक मतलब फेस बन गया क्यूब का, ऐसे मान लो, और इसमें कितने स्क्वायर हैं देखो, ये, ये रियल स्क्वायर है और ये तीन और है, तो ऐसे आगे चलते हैं थोड़ा, तो ये क्यूब का एक फेस बन गया, वन फेस ऑफ क्यूब, तो यदि ये वन फेस ऑफ क्यूब बन गया तो फिर क्यूब बनाने के लिए और ऐसे कितने फेसों की आवश्यकता पड़ेगी? ज़रूरत पड़ेगी पाँच की। पाँच से इसको चारों तरफ से कवर कर दो, ठीक है। और ये आपका जो चार्ज था वो इस एज से थोड़ा इतना ही ऊपर था, ऊपर की तरफ को, ऊपर की तरफ को, ये जो है देखो, समझे बात मेरी। तो फिर यहाँ पे ऐसे कितने फेस चाहिए और पाँच हो गए, छः पूरे कवर हो गया ये, ठीक है। तो अब क्वेश्चन ये है कि छः फेसेस से जो फ्लक्स निकलेगा वो निकलेगा Q upon epsilon naught according to Gauss's theorem. तो एक फेस से कितना निकलेगा फिर? Q upon six epsilon naught, मतलब इसके हिस्से में जो आएगा वो आएगा six Q upon two epsilon naught. लेकिन इसमें कितने स्क्वायर बैठे हुए हैं? ये चार, समझ रहे बात मेरी? तक इसके हिस्से में आया ना Q upon two epsilon naught, ये आया, ये ये आया एक फेस के हिस्से में जो लिखा मैंने यहाँ पर। एक फेस में कितने स्क्वायर्स हैं? Four squares. Four squares के हिस्से में मतलब इतना आया, आगे बढ़ो थोड़ा, तो एक स्क्वायर के हिस्से में कितना आएगा? क्यू अपॉन फोर नीचे चला जाएगा, फोर टू जा एट हो जाएगा, एट एप्सिलॉन not. ठीक है, ऐसे होना चाहिए क्या? हम्म, सोचिए। हम्म, यस, सोचो ज़रा। हम्म, पहले तो मैं बोल रहा हूँ ऐसे स्क्वायर चार बना दो, नीचे बना दिए चार, जब मैं जोड़ दूंगा तो फिर एक स्क्वायर ही बन गया, उसको एक फेस बोल दिया मैंने, ठीक है। अब ऐसे ही छः फेस कर लो, तो छः फेसेस से गुजरा क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो एक फेस के हिस्से में आया क्यू अपॉन कितना, यहाँ कितना होना था सिक्स एप्सिलॉन not, छः है यहाँ, दो, दो थोड़ी था। अब ये Q upon six epsilon naught जो है ये आया हिस्से में इसके, लेकिन इसमें कितने स्क्वायर हैं? इसका मतलब चार स्क्वायरों के हिस्से में आया, तो एक स्क्वायर के हिस्से में कितना आया? चार से यहाँ गुणा हो जाएगा छः, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये थोड़ी सी यहाँ गलती थी ये। चलिए चार स्क्वायरों के हिस्से में आया Q upon six epsilon naught, तो एक स्क्वायर के हिस्से में कितना आएगा भाई? Four into six epsilon naught, तो ये बन गया Q upon twenty four epsilon naught. एक स्क्वायर के हिस्से में ये आने वाला है, ये होने वाला है इसका आंसर। एक बार फिर रिवाइज करवा देता हूँ। देखिए भी ऐसे इसके ऊपर की तरफ को दिया हुआ है, बिल्कुल इसके वर्टेक्स से सेम जो इसकी लेंथ, जो इसकी साइड है स्क्वायर की, उतनी ही हाइट पे चार्ज क्यू है, पॉइंट चार्ज। पूछ रहा ये जा रहा है कि इस चार्ज की वजह से इस सरफेस से, मतलब स्क्वायर से कितना फ्लक्स एसोसिएट होगा, कितना फ्लक्स लिंक्ड होगा या कितना फ्लक्स इससे क्रॉस होगा या पास होगा, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं। हमने बोला कि ऐसे चार स्क्वायर रख दो, नीचे रख दिए, रियल स्क्वायर ही है जो दिख रहा है ये वाला, ठीक है, तो इसका मतलब ये चार स्क्वायर भी एक फेस बन गया क्यूब का। फिर इसको कवर किया मैंने, कवर करो अब इसको, यहाँ है ऊपर वो चार्ज, ये देखो ये, ठीक है। अब ये बिल्कुल बीच जैसे में आने की कोशिश करवानी है इसको हमने, बिल्कुल मैंने बोला क्लोज्ड सरफेस से ढकना है इसको, कवर करना है। तो फिर ऐसे ही एक स्क्वायर बन गया पूरा, ये भी इसमें चार स्क्वायर बैठे हुए हैं छोटे छोटे, और रियल स्क्वायर ये है छोटा सा। तो अब आपने इसको कवर कर देना है, तो ऐसे ही पाँच और की आवश्यकता पड़ेगी, तो हो गए टोटल छः, बन गया क्लोज्ड। तो छः फेसेस से निकला क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो एक फेस के हिस्से में कितना आया, एक फेस ये पूरा है Q upon six epsilon naught, ठीक है। अब थोड़ा आगे बढ़ो, अब इसके अंदर जाओ, इस फेस में एक स्क्वायर थोड़ी ऐसे छोटे छोटे कितने स्क्वायर हैं, चार, तो चार स्क्वायर के हिस्से में इतना आया, तो एक छोटे से स्क्वायर के इन चारों के हिस्से में आया ये, ये वाला, ठीक है, ठीक है, इन चारों के हिस्से में ये आया Q upon six epsilon naught, ठीक है, क्योंकि ये एक फेस है, इसके अंदर ही चार है ना, तो ये चार ऐसे बोल दो कि एक फेस के हिस्से में Q upon six epsilon naught आया। मीन जिसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि एक फेस मीन्स कितने स्क्वायर है इसके अंदर, चार, तो चार स्क्वायर के हिस्से में इतना आया, तो एक स्क्वायर के हिस्से में कितना आएगा वो पूछा जा रहा है। तो एक स्क्वायर के हिस्से में आएगा फोर नीचे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो Q upon twenty four epsilon naught is the answer, ठीक है। तो इसको जब कवर किया हमने तो ये देखो इसको कैसे कवर किया, तो इसकी मैं आपको एक दिखा देता हूँ। तो ये है इसका answer Q upon twenty four epsilon naught, ठीक है जी। सो यहाँ से ले लेते हैं इसको, ये देखिए, ये, ये देखिए यहाँ से होने वाला है, ठीक है। सो ये होने वाला है देखो, सो ये दिखाता हूँ मैं आपको। सो ये देखिए भी है ना, ये देखिए, ये दिखा रहा था मैं आपको, अभी क्वेश्चन करवाया, उसमें बड़े ध्यान से देखेंगे अब क्या होने वाला है। ये यही है वो, देखो ये मतलब इस स्क्वायर से पता करना था, तो ये है वो स्क्वायर, देखो ये दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, ये ये है वो ये, ठीक है। तो ये, ये देखो यहाँ से, यहाँ से ये है वो पॉइंट जहाँ इसका जो वर्टेक्स है ये यहाँ से ऊपर, ये ऊपर, ये रखा वो क्यूब ये, ठीक है। अब मैंने बोला कैसे किया था बताओ, मैंने बोला ऐसे चार स्क्वायर नीचे और बिछा दो ऐसे, बता दिए, ठीक है। ये वन टू थ्री फोर ये लिख दिया, ठीक है जी। अब ये नीचे एक फेस बन गया क्यूब का। अब ऐसे ही चार स्क्वायरों वाले पांच फेस और लेके आओ, तो एक इधर लगा दो, एक इधर लगा दो, एक बैक में, एक फ्रंट में, एक ऊपर, और नीचे तो है ही। कितने बन गए अब देखो, अब चार्ज बिल्कुल क्लोज्ड सरफेस से कवर हो गया, मतलब क्यूब से कवर हो गया ये, समझ गए बात? तो ऐसे दिखेगा ही। अब यहाँ से जो फ्लक्स निकलेगा वो कितने फेसेस से गुजरेगा, छः से। कितना, कितना गुजरेगा, Q upon epsilon naught, six faces से इतना फ्लक्स निकलेगा according to Gauss's theorem. Close surface के अंदर आ गया ना चार्ज अब, तो ये निकलेगा इतना। तो एक, एक, एक फेस के हिस्से में कितना आएगा, फिर मैं करवा रहा हूँ Q upon six epsilon naught, मतलब इस नीचे वाले के हिस्से में ये जो यहाँ कर्सर चल रहा है इसके हिस्से में कितना आया, Q upon six epsilon, मतलब एक फेस में कितने स्क्वायर्स हैं, फोर, तो फोर स्क्वायर्स के हिस्से में आया ये Q upon six epsilon naught. मेरे को तो एक स्क्वायर से चाहिए ना, इससे मेरे को तो इससे चाहिए, एक ही तो है, एक से तो पूछा है, ठीक है। तो एक से कितना आ जाएगा, फोर से इतना आया तो एक से कितना आ जाएगा, फोर ये नीचे चला जाएगा तो कितना आ जाएगा बोलो, Q upon four into six epsilon naught, मतलब ये आ गया Q upon twenty four epsilon naught is the answer. बात क्लियर हुई? तो ये होने वाला है। तो ऐसे सिमेट्री से करना है मतलब ये क्वेश्चन आपने, ठीक है जी। So this is your next question, ये भी सिमेट्री से करेंगे। How will do this, सोचिए। Find the flux through the, ये लिखा है देखो, find the flux through the given surface, है ना। ये जो शेड किया है ना, ये जो शेड दिख रहा है ना आपको, ये इससे निकालना है। तो अब आप देख लो ये कैसे निकालेंगे। सिमेट्री बनाओ ज़रा इसके सराउंडिंग में, हम्म, सिमेट्री बनाने की कोशिश करिए, कैसे करेंगे बताइए। हम्म, कितने फेस दिख रहे हैं आपको ये टोटल, निकालना इससे या एक से दिख रहे हैं, मुझे तो दिख रहे हैं एक, इसके सामने दो, हाँ, इधर को तीन, बैक वाला ये और फ्रंट वाला चार और नीचे पाँच, फाइव फेसेस हैं।
ठीक है। सो इससे पूछा जा रहा है एक से फाइव, ये चेक करना, one two three four five. जो पॉइंट चार्ज है वो यहाँ पे बैठा हुआ है। तो क्वेश्चन है कि इस पॉइंट चार्ज की वजह से इस सरफेस से कितना फ्लक्स पास होगा, how much flux will pass through this surface जो शेडेड है। तो फिर इसको कवर करो तो ऐसा ही सिमिलर स्ट्रक्चर इसके नीचे लगा दो, ऐसा ही होना चाहिए, तभी ये कवर हो जाएगा। मैंने बोला इसको क्लोज सरफेस से कवर करना है चार्ज को, नीचे से तो ये कवर्ड है नहीं, ऊपर की तरफ तो है ये कवर्ड, बढ़िया है, ठीक है। नीचे से बिल्कुल ऐसा ही सिमिलर स्ट्रक्चर लेके आओ और इसके नीचे लगा दो, समझे बात मेरी। सो लेके आते हैं और देखते हैं कहाँ है ये। तो ये देखिए ऐसे होना है ये, तो ऐसा ही सिमिलर स्ट्रक्चर मैं यहाँ से उठाऊँगा और इसके यहाँ लगा दूँगा, ठीक है जी। ये देखिए ये, ये होने वाला है, ठीक है। ये देखो ऐसा था, नीचे भी मैंने वैसा ही लगा दिया, बिल्कुल सेम। ये, ये उल्टा करके ना, ये देखो ये, ये ठीक है, नीचे की तरफ कर दिया और ये। तो अब मुझे बताओ कि जो फ्लक्स यहाँ से निकलेगा, अभी क्लोज मतलब ये जो सिमेट्रिक, सिमेट्री मैंने यूज़ करी और, और इस, इसके सराउंडिंग में सिमेट्री बन गई, तो फिर गॉस थ्योरम लगा देते हैं कि कितना फ्लक्स ये इन सभी फेसेस से भेजेगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, ठीक है, यही आएगा ना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. अब ये जो है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, ये कितने फेसेस से क्रॉस हुआ बताइए ज़रा, सोचिए कितने फेसेस से क्रॉस हुआ ये फ्लक्स। हाँ कितने फेसेस हैं टोटल, एक बार फिर एक दो, इधर वाला तीन, फ्रंट वाला चार, पाँच, पाँच हो गए, और नीचे भी ये। हम्म, तो क्या आंसर होने वाला है इसका, सोचिए। हम्म, आपको तो इससे चाहिए ना एक से। हम्म, यस, क्या आंसर होना चाहिए? सो, देखिए बिल्कुल इसको मैंने कवर कर दिया, बिल्कुल ऐसा ही सिमिलर स्ट्रक्चर मैंने नीचे की तरफ लगा दिया। सो, अब मुझे बताओ कि क्लोज्ड हो गया ये, कवर हो गया ये चार्ज है ना सिमेट्री से, हाँ क्लोज सरफेस से कवर हो गया ना ये। अब क्वेश्चन ये है कि क्लोज सरफेस से कितना फ्लक्स निकलेगा, क्यू अपॉन कितना we, epsilon not.
तो वो इन दोनों के हिस्से में आएगा। तो ऐसे स्ट्रक्चर नीचे भी है ना ये, तो ऊपर वाले से ऊपर वाले के हिस्से में कितना आया, हम्म, ऊपर वाले स्ट्रक्चर के हिस्से में कितना आया, जो रियल स्ट्रक्चर है हमारा, Q upon two epsilon naught. पूरे के हिस्से में आया क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो ऊपर वाले के हिस्से में चाहिए ना मेरे को, ऊपर वाले हिस्से में Q upon two epsilon naught. अब ये देखो, ये जो Q upon two epsilon naught flux है वो ऊपर वाले के हिस्से में आ गया, ये लिख दिया मैंने दोबारा। अब यहाँ फ्लक्स कितने फेसेस से क्रॉस होगा ये देखना पड़ेगा। ये मैंने आपको बताया कि जिस फेस पे चार्ज बैठा है वहाँ से फ्लक्स जीरो होता है, कोई फ्लक्स वहाँ से क्रॉस नहीं होता। जो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इसी फेस में होगी, ऐसे लाइंस होंगी, और एरिया वेक्टर नीचे की तरफ जाएगा, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर में फिर एंगल कितना बन गया, 90 डिग्री। जब एंगल 90 डिग्री होगा तो flux through that face zero हो जाएगा, तो इस फेस से तो गुजरेगा नहीं ये, ये जो इसके हिस्से में आया है। तो अब क्वेश्चन ये है कि कितने, कितने फेसेस से गुजरेगा, पाँच है ना इसमें टोटल, है ना, इधर वाला एक, इधर वाला दो, पीछे को होगा ऐसा तीन, सामने वाला चार और नीचे पाँच। पाँच में से तो फ्लक्स क्रॉस होगा नहीं, है ना, पाँच में से तो फ्लक्स क्रॉस होगा नहीं। इसका मतलब ये जो फ्लक्स गुजरेगा ये वाला, ये कितने फेसेस से गुजरना है, फोर फेसेस से। कितना फ्लक्स है, Q upon two epsilon naught. तो हमें तो शेडेड रीजन से पूछा है, एक, एक फेस से पूछा है, तो एक फेस से कितना गुजरेगा बताइए, ये फोर नीचे आ जाएगा, Q upon four into two epsilon naught. So answer is Q upon eight epsilon naught. So इस सरफेस के हिस्से में जो फ्लक्स आएगा इस चार्ज की वजह से, वो आएगा Q upon eight epsilon naught. समझ आ गया होगा आपको, ठीक है। सो इसमें सिंपल है कि आपने सिर्फ इस चार्ज को कवर करना है, बस ये चीज़ है मेन, इसको कवर करना है आपने। तो ऐसे स्ट्रक्चर नीचे ले आए, क्लोज बन गया, इस सारे सरफेस से कितना फ्लक्स निकला, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो ऊपर वाले के हिस्से में कितना आया, Q upon two epsilon naught. अब Q upon two epsilon naught पांच फेसों से नहीं गुजरेगा, चार से गुजरेगा। तो चार फेसेस से इतना गुजरा, तो मेरे को तो एक फेस से पूछा है ना, तो एक फेस से हो जाएगा Q upon eight epsilon naught. ठीक है, आगे चलते हैं।